गाँव से शहर की ओर जाती पगडंडी, जो गाँव में हर उस मनुष्य के लिए एक कतरा अनाज पैदा करती है, जिससे हमारी न सिर्फ भूख शांत होती है, बल्कि आने वाले भविष्य का निर्माण होता है। यह अनाज को एक रत्न की तरह उगलने वाली धरती धीरे धीरे पैसे के मकड़ जाल में इतनी उलझती जा रही है कि चाह कर भी आदमी अनाज से ज़्यादा पैसे की दुनिया में ऐसा भटकता जा रहा है कि यह पगडंडियाँ धीरे धीरे समाप्त होकर रिहायशी इलाकों में परिवर्तित होती जा रही हैं। आप देख रहे हैं इस समय मैं उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के नेवादा गाँव में हूँ, जहाँ पर मैंने आपको दिखाया कि एक तरफ तो ये हरियाली सरसों की जो किसी दिन हमारे घरों में तेल का साधन बनेगी, हम अच्छे अच्छे पकवान खा सकेंगे, लेकिन एक दिन यह सब समाप्त हो जाएगा, क्योंकि इसकी जगह पर धीरे धीरे जिस तरह से आप देख रहे हैं, ध्यान से देखिए, रिहायशी इलाके बनने लगे हैं, लोग बड़े बड़े मकान इन खेतों में बनाने लगे हैं और इस तरह से एक खेत जो कभी रत्न गर्भा बन के अनाज पैदा करते थे, अब वह लोगों के पैसा पैदा करने वाले आवासीय स्थानों पर, प्लाटिंग पर, जिसको सरकार इलीगल तो मानती है, लेकिन वह जब तक जनता या न महसूस करे कुछ भी नहीं कर सकती है। आप मेरे सामने देख रहे हैं कि यह कंक्रीट का जंगल कैसे धीरे धीरे डेवलप होता जा रहा है। आप देख सकते हैं दूर पर चलती हुई गाड़ियाँ और प्लाटिंग के लिए ज़मीन खोदी जा रही हैं, जो आने वाले समय में इन खेतों को समाप्त कर देगी और इसकी जगह पर ये जो प्लाटिंग की स्थान आप देख रहे हैं, यहाँ पर बड़ी बड़ी बिल्डिंग बनी होंगी। सोचना ये है कि क्या हमारा कल बिना अनाज के चल पाएगा? बिना मकान के तो हम ज़िंदा रह भी सकते हैं, लेकिन क्या हम बिना अनाज के ज़िंदा रह पाएंगे? क्या हमारी विशाल जनसंख्या के लिए अनाज की उपयोगिता ख़त्म हो जाएगी या हाइब्रिड भोजन के आधार पर हम कृत्रिम तरीके से उत्पादन करके कैंसर के रोगी होते रहेंगे? इन्हीं सब बातों को सोचते हुए मैं, हमारे सामने जो ब्रोकर खड़े हैं वो ज़मीन को बेचने के धंधे में लगे हुए हैं। यह अनाज को हमारे हाथों से छीनकर मकान का जो लालच सपना हमें दे रहे हैं, क्या वह एक दिन मानव को ही इस धरा से इसलिए समाप्त कर देगा क्योंकि कंक्रीट के जंगल तो होंगे, लेकिन हमारे पास खाने को अनाज नहीं होगा, क्योंकि हमने ज़मीन का धंधा करके ज़मीन को बेचकर मकान बनाने का जो भस्मासुर तरीका अपनाया है, उससे मनुष्य कब इस दुनिया से समाप्त हो जाएगा, क्योंकि उसके पास सब होगा लेकिन हरियाली नहीं होगी। उसके मुट्ठी में पैसा तो होगा लेकिन उसके पास खाने को अनाज नहीं होगा। आप देखिए, आज पगडंडी पर चलता हुआ, साइकिल से आता हुआ यह गाँव का आदमी शायद ही यह समझ पाए कि एक दिन इसके गाँव जाने के सारे रास्ते बंद हो जाएँगे और उसकी जगह पर बड़ी बड़ी गाड़ियाँ दौड़ने लगेंगी। लोग बड़े कंक्रीट के मकानों को बनाकर उसमें रहते हुए जीवन के उन अर्थों को ढूंढेंगे जिसको शायद हम आप कभी नहीं समझ पाएँगे। इसीलिए आज आवश्यकता इस बात की है कि हम यह समझें कि हमारे जीवन में हमारे पीढ़ियों के लिए अनाज ज़्यादा ज़रूरी है या या अंतहीन जंगल की तरह बनते कंक्रीट के मकान जिसमें धन के पिपासु खेतों को बर्बाद करके भोजन के मानवाधिकार को, गरिमापूर्ण जीवन के मानवाधिकार को समाप्त करके एक ऐसी तरफ़ हमें ले जा रहे हैं जिस अंतहीन अंत का कोई अंत नहीं है। मैं आलोक चांटिया, नेवादा गाँव से अखिल भारतीय अधिकार संगठन के लिए।